अमेरिका के पूर्व राष्टपती डोनाल्ड टरम्प की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। टरम्प को गोपनिय दस्तावेज रखने के मामले में आरोपी बनाय गया है। अब उन पर मुकदमा चल सकता है। नियोर्क टाइम्स के मुताबिक स्पेशल काउंसल ने अपनी जांच पूरी कर ली है और वो जल्दी टरम्प पर क्रिमिनल चार्ज लगाने की तयारी कर रहे हैं। टरम्प पर आरोप है कि वाइट हाउस छोड़ने के बाद भी उन्होंने गोपनिय दस्तावेजों को अपने पास रखा। वही नाराजगी जाहर करते हुए टरम्प ने लिखा कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था। अमेरिका के पूर्व राष्टपती के साथ कभी ऐसी चीज़ें भी होगी।